जब भी घर में मिठाई, हलवा या खीर बनाते हैं तो मिल्क मेड का हम इस्तेमाल करते हैं, जिससे इन सारी चीज़ों का स्वाद दुगना हो जाता है। आज मार्केट जैसा मिल्क मेड बहुत ही कम खर्चे में घर में बनाएँगे, वो भी घर में रखे तीन सामानों से। अब तो त्योहारों की लाइन लगने वाली है तो क्यों ना हम पहले से तैयारी करके रख लें। इस मिल्क मेड को हम लोग तीस दिनों तक आराम से फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, बिना किसी प्रिजर्वेटिव के। तो चलिए आसान सी रेसिपी शुरू करते हैं। जब भी घर में मिल्क मेड बनाएँ तो थोड़ा थोड़ा साइज़ में बड़ा कढ़ाई लें और उसका तला थोड़ा मोटा होना चाहिए। यहाँ पे मैंने आधा लीटर उबला हुआ दूध ले लिया है। यहाँ पे मैंने आधा लीटर उबला हुआ दूध ले लिया है। अगर आपके पास कच्चा दूध भी है तो उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने दूध को कढ़ाई में डाल दिया है और गैस के फ्लेम को ऑन कर दिया है। हम इसमें एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। अब दूध में अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब इसमें हम 200 ग्राम चीनी डाल देंगे। यहाँ पे मैंने आधा लीटर के लिए 200 ग्राम चीनी यूज़ किया है, क्योंकि कंडेंस मिल्क स्वाद में बहुत ही ज़्यादा मीठे होते हैं। चीनी डालने के बाद इसे यूँ ही ना छोड़ें, इसे लगातार चलाते रहें, नहीं तो ये तले में चिपक भी सकता है। चीनी डालने के बाद देखेंगे कि दूध थोड़ा सा पतला हो गया है। इसे मैंने हाई फ्लेम पे पाँच से सात मिनट के लिए पका लिया है। देख सकते हैं कि यहाँ पे दूध का क्वांटिटी थोड़ा कम भी हो गया है और इसका कलर भी थोड़ा चेंज होने लगा है। अब मैंने गैस अब मैंने गैस के फ्लेम को मीडियम स्लो कर दिया है। अब मैंने गैस के फ्लेम को मीडियम स्लो कर दिया है। इस आँच पे हमें पाँच से सात मिनट के लिए और इसे पका लेंगे। अभी आप घर पे कंडेंस मिल्क बनाएँ तो इसे आप लगातार चलाते रहें। अगर इसे हम चलाना छोड़ देंगे तो इसमें मलाई जम जाएगी। हमें मलाई वाला कंडेंस मिल्क नहीं चाहिए, हमें स्मूथ कंडेंस मिल्क चाहिए। मैंने इसे पाँच से सात मिनट और पका लिया है। आप देख सकते हैं कि दूध काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो चुका है। आप देख आप देख सकते हैं कि अब कंडेंस मिल्क की कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी हो गई है। इसे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। ठंडा होने के ठंडा होने के बाद भी और ज़्यादा थिक हो जाएगा। यहाँ पे मैंने गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। अब इसमें मैंने एक पिंच खाना सोडा डाल दिया है, जिसे हम मीठा सोडा भी बोलते हैं। सोडा डालने के बाद तीस सेकेंड के लिए गैस के फ्लेम को ऑन कर देंगे। सोडा डालने के बाद जैसे ही इसे आप मिक्स करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें झाग बनने लगा है और इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और क्रीमी हो गया है। इसे अच्छे से थोड़ी देर चला के हम अच्छे इसे थोड़ी देर चला के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। अब गैस के फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मिल्क मेड हमारा कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल क्रीमी एंड स्मूथ। आप देख सकते हैं कि हमने आधा लीटर दूध से कितने सारे मिल्क मेड बना के तैयार कर लिए, वो भी घर में। देखिए इसका टेक्सचर कितना क्रीमी और स्मूथ है और कितने अच्छे से ये गिर रहा है।
यहाँ पे मेरे पास मार्केट वाला भी मिल्क मेड है, उसे भी देख लेते हैं। चलिए मार्केट वाले मिल्क मिल्क का मिल्क मेड का भी कंसिस्टेंसी देख लेते हैं। लगभग दोनों की थिकनेस सेम है। इस मिल्क मेड का स्वाद मार्केट वाले मिल्क मेड से भी ज़्यादा अच्छा है। इस मिल्क मेड को आप पहले से बना के फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और जब भी कोई फेस्टिवल आए आप तुरंत में मिठाई या हलवा कुछ भी बना के तैयार कर सकते हैं। अगर आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो अगर आज की रेसिपी आप लोग को थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें और मेरे चैनल Ghar ka Zaika को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।